आप कैश निकालने कभी ना कभी ATM तो गए ही होंगे और आपने गौर भी किया होगा कि ATM room में AC लगा होता है, पर ये क्यों लगा होता है? अब कुछ लोग ये सोच सकते हैं कि बैंक अपने कस्टमर के लिए ATM में AC लगवाता होगा, या कुछ कहेंगे कि गार्ड के लिए भी तो हो सकती है AC. लेकिन दोस्तों, कोई भी इंसान पैसे मात्र दो से तीन मिनट में निकाल लेता है और वहाँ से चला आता है। और रही बात गार्ड की, तो हर ATM मशीन में गार्ड होते भी नहीं हैं। दरअसल ना तो AC ग्राहकों की ठंडक के लिए होती है और ना तो AC गार्ड की ठंडक के लिए होती है। ये AC तो ATM मशीन की ठंडक के लिए बनाई जाती है। जी हाँ, क्योंकि ATM की मशीन में एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है जिसमें इंटीग्रेटेड कंप्यूटर ट्रांजैक्शन प्रोसेस लगा होता है, जो कि 365 डेज यानी पूरे साल और 24 घंटे वर्किंग में रहता है। कहीं ये गर्मी के कारण ख़राब ना हो जाए और इसमें रखे कीमती पैसे जल ना जाएं या फिर पैसे ज़्यादा या कम ना निकलने लगे। इस सारी गड़बड़ी को रोकने के लिए ATM मशीन में AC लगी होती है। तो अब आप जान चुके हैं कि ATM में AC क्यों लगी होती है। तो ऐसे ही नॉलेजफुल facts के लिए हमारे चैनल को subscribe ज़रूर करें।